नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों हम आपको बता दें कि रोहित शर्मा और केएल राहुल के द्वारा बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की गई है। इस वीडियो में दोस्तों आपको बताएंगे कि दोनों खिलाड़ियों के बीच कितने रनों की साझेदारी हो गई है और भारत को जीत के लिए कितने और रनों की आवश्यकता है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है कि आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर ले, क्योंकि दोस्तों लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। रोहित शर्मा ने 12 गेंदों का सामना करते हुए दो चौके और एक छक्के की सहायता से 15 रन बनाकर खेल रही हैं, जबकि केएल राहुल ने 10 गेंदों का सामना करते हुए एक चौके की सहायता से 8 रन बनाकर खेल रही हैं। भारतीय टीम ने 4 ओवर खेलते हुए 0 विकेट के नुकसान पर 28 रन बना लिए हैं। अब भारतीय टीम को जीत के लिए केवल मात्र 138 रनों की आवश्यकता है। न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर खेल के 6 विकेट के नुकसान पर एक रन बनाई है और भारतीय टीम को एक सौ पैंसठ रनों का लक्ष्य दिया गया है। रोहित शर्मा और केएल राहुल ने 24 गेंदों का सामना करते हुए उनतीस रनों की साझेदारी कर ली है। भारत की गेंदबाजी की बात करें तो भुवनेश्वर कुमार को दो विकेट मिली और अश्विन को भी दो विकेट मिली है। दीपक चाहर और मोहम्मद सिराज को एक एक विकेट मिली।